सभी कमेंट करके बताएँ। मुझे बताइएगा ज़रूर कि ओके, वॉइस क्लियर आ रही है? Okay. Welcome to Kinnaur AbTak सभी टीम की ओर से। Thank you Ravindra Singh ji, thank you. मेरा मेन मकसद ये रहता है कि मोटिवेट करना, ठीक है। मैं खुद को भी अपने आप को मोटिवेट करती रहती हूँ और जहाँ भी लिखती हूँ ज़्यादातर मोटिवेशन के ऊपर ही रह, लिखती हूँ। तो आज भी मेरा जो काव्य संकलन है आज का, वो भी मोटिवेशन के ऊपर ही है। चलिए शुरू करते हैं। आ, हम आ, पहले शुरू करेंगे एक छोटे से poem की चार लाइन से। जाना है दूर अंधेरे से तो, जाना है दूर अंधेरे से तो दूर तलक चल। जाना है दूर अंधेरे से तो दूर तलक चल। हिम्मत से अपने हर कदम रखता चला चल। हिम्मत से अपने हर कदम रखता चला चल। पाना है मुकम्मल मुकाम तो, पाना है मुकम्मल मुकाम तो, तू कामयाबी की अपनी हर कीमत अदा करता चल। तू कामयाबी की अपनी हर कीमत अदा करता चल। एक बार फिर से मैं दोहराना चाहूँगी। जाना है दूर अंधेरे से तो, जाना है दूर अंधेरे से तो, दूर तलक चल। हिम्मत से अपने हर कदम रखता चला चल। हिम्मत से अपने हर कदम रखता चला चल। पाना है मुकम्मल मुकाम तो, पाना है मुकम्मल मुकाम तो, तू कामयाबी की अपनी, तू कामयाबी की अपनी हर कीमत अदा करता चल। तू कामयाबी की अपनी हर कीमत अदा करता चल। देखिए, इन चार लाइनों का मैं आपको मतलब समझाना चाहूँगी। वैसे तो आप सबको समझ में आ गया होगा। हमें कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। इस चार लाइन में यही लिखा है कि हमें समर्पण करना पड़ता है। आप सबको अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए कुछ ना कुछ तो डेडिकेशन करना पड़ता है। मतलब या तो आपको अपनी जो सबसे कीमती चीज़ है उसको हटाना पड़ेगा। जैसे आप लोगों को किसी किसी को ज़्यादा मोबाइल देखने का शौक होता है, किसी को घूमने का शौक होता है, ठीक है, किसी को ज़्यादा बातें करना पसंद होता है। तो हमें उन चीज़ों को हटाकर, उन चीज़ों को ख़त्म करके अपने एम पर फोकस करना होता है, यानी कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो इसमें मैंने एक लाइन लिखी लास्ट में, तू कामयाबी की अपनी हर कीमत अदा करता चल। यदि आपको कामयाबी पानी है तो आपको कीमत अदा करनी पड़ेगी। कीमत किस चीज़ की? जो हम फालतू टाइम वेस्ट करते हैं उन चीज़ों की। अपने आप को आप ऐसा बनाइए कि अपने आप को अपने लक्ष्य के लिए ऐसा बनाइए कि हम उसके लिए हर कीमत तैयार, कीमत देने के लिए, सॉरी, उसके लिए हर कीमत अदा करने के लिए तैयार रहें।
तो मेरा मकसद तो यही रहता है हमेशा कि मैं मोटिवेशन दूँ और होप सो आप सब मोटिवेट हो ही रहे होंगे। तो हमें जब भी कामयाबी के लिए, जब भी अपने लक्ष्य के लिए आप आप सब आगे बढ़ें तो सबसे पहले हमें ये सोचना चाहिए कि हमें किस चीज़ को अपनी लाइफ से हटाना है, कौन सी चीज़ है जो हमारे टाइम को वेस्ट कर रही है या कौन सी चीज़ है जो कामयाबी को पाने के लिए ज़रूरी है। किन चीज़ों को हमें हटाना है, किन चीज़ों को खुद से दूर करना है, कौन सी कमी है। वैसे मैं नहीं मानती कि किसी के अंदर कमी होती है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हम अपने अपने डेवलप कर लेते हैं या कहीं से सीख लेते हैं तो उनको हम का, कमी का नाम दे देते हैं। इसलिए हमें उस चीज़ को हटाना है और अपने आप को आगे बढ़ाना है। जब हम कामयाबी के लिए अपने आप को डेडिकेट कर देते मतलब समर्पण कर देते, अपने आप को समर्पण करना है अपने लक्ष्य के लिए, ठीक है? अपने आप को लक्ष्य के लिए समर्पण करना है। जब हम समर्पण कर देते हैं, अपने लक्ष्य के लिए आगे बढ़ते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं, तुझसे नहीं हो पाएगा, तू क्या कर पाएगा यार? तेरे में तो वो बात है ही नहीं। तो उस टॉपिक पे मैंने चार लाइन लिखी है। कहने वालों को कहने दे, कहने वालों को कहने दे, जहर उगलते हैं तो उगलने दे, कहने वालों को कहने दे, जहर उगलते हैं तो उगलने दे, सुनकर अनसुना ना कर, फौलाद उनके शब्दों को बनाकर कांटों का सफ़र अपना तय कर। कहने वालों को कहने दे, कहने वालों को कहने दे, जहर उगलते हैं तो उगलने दे, सुनकर अनसुना ना कर, सुनकर अनसुना ना कर, फौलाद उनके शब्दों को बनाकर, फौलाद उनके शब्दों को बनाकर कांटों का सफ़र अपना तय कर, कांटों का सफ़र अपना तय कर। मतलब मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर हम लोग लाइफ में कुछ करते हैं और सामने वाला लोग हमें ताना देते हैं या कुछ कहते हैं, तो कई बार आपने सुना होगा कि अनसुना कर देना चाहिए, इस कान से सुनो उस कान से निकाल दो। लेकिन ये कहने में तो आसान लगता है, लेकिन इतना आसान नहीं होता है। हमारे मन को चुभ जाती है वो बातें, क्योंकि है तो हम इंसान ही, हमारे मन को कहीं ना कहीं ठेस लग जाती है। तो हमें कभी अनसुना नहीं करना चाहिए। यदि कोई हमें ताना दे तो ज़रूर सुनना चाहिए। मेरा कहना, मेरा, मैं तो यही करती हूँ कि ज़रूर सुनती हूँ। क्यों सुनना चाहिए? क्योंकि वो चीज़ें, अब हमें क्या करना है, उन शब्दों को पॉजिटिव वे में लेना है। वो हमारे लिए नेगेटिव बोल रहे हैं, लेकिन हमें क्या करना है, अपने लिए उन्हीं शब्दों को एक ज़रिया बनाकर एक पॉजिटिव वे में लेना है। ठीक है, इसने मुझे ऐसा बोल दिया है, ओके, मैं आगे इसे करके दिखाऊँगा। मतलब जब आप किसी का ताना सुनते हैं ना, यदि आप पॉजिटिव व्यक्ति हैं तो उसको पॉजिटिव वे में लेंगे, उसको कुछ करके दिखाएँगे। इसलिए हम कहते हैं कि उन शब्दों से अपने अंदर जो, जोश को जगाना है, हिम्मत को जगाना है कि नहीं, इसने हमें कहा है तो हम ज़रूर करके दिखाएँगे। इसलिए मैंने इसमें लिखा है, सुनकर अनसुना ना कर, मेरी इन लाइनों में है, सुनकर अनसुना ना कर, फौलाद उनके शब्दों को बनाकर, कांटों का सफ़र अपना तय कर, फौलाद उनके शब्दों को बनाकर, कांटों का सफ़र अपना तय कर। तो ज़ाहिर सी बात है स्ट्रगल तो आते ही है लाइफ में, जब जब हम कुछ करने जाते हैं तो बहुत सारे स्ट्रगल आते हैं और बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन दस बातों में से हमें दो बातें ऐसी लेनी है जो हमें मोटिवेट कर सके। जानते हैं जब दूसरे ताना देते हैं ना, तब पॉजिटिव लोग ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। तो ताना भी अच्छी चीज़ है, मैं इस चीज़ को बुरा नहीं मानती हूँ। हाँ ठीक है, आ, हमें ताना नहीं देना चाहिए। कोई जब कोई आगे बढ़ता है तो उसे बोलना नहीं चाहिए, बल्कि उसे और मोटिवेट करना चाहिए। लेकिन बजाय इसके लोग क्या करते हैं, कुछ ना कुछ ज़रूर बोलते हैं, तो हमें उस चीज़ को पॉजिटिव वे में लेना है। अब मैं आप सब मुझे बताते भी जाइए प्लीज़ कमेंट में कि आपको मेरा जो ये मोटिवेशन की लाइनें हैं, मेरा जो काव्य पाठ है, जो मैं चार चार लाइन के काव्य पाठ के बाद जो बोल रही हूँ और मेरी जो चार चार लाइन की जो पोएम्स है आप सबको कैसी लग रही है, प्लीज़ आप मुझे बताते भी जाइए ताकि मैं मोटिवेट होती रहूँ, आप सबके द्वारा मुझे मोटिवेशन मिल सके। आप सब प्लीज़ कमेंट करिए और मुझे बताइए मेरा काव्य पाठ कैसा लग रहा है ताकि मैं मोटिवेट हो पाऊँ। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। <clears throat> जब हम आगे बढ़ने लगते हैं तो सबसे पहले हमें डेडिकेशन की ज़रूरत होती है। उसके बाद जब लोग हमें ताना देते हैं तो हमें अपने अंदर जोश जगाने की ज़रूरत होती है। अब आगे हम बढ़ते हैं। मुश्किलों के हालात पैदा होंगे ज़रूर, मुश्किलों के हालात पैदा होंगे ज़रूर, तेरी हिम्मत को वो तोड़ेंगे ज़रूर। मुश्किलों के हालात पैदा होंगे ज़रूर, तेरी हिम्मत को वो तोड़ेंगे ज़रूर। सोच का तब फ़र्क अपनी रखना, सोच का तब फ़र्क अपनी रखना, पत्थरों के पहाड़ पर तू पाँव ज़रूर रखना, पत्थरों के पहाड़ पर तू पाँव ज़रूर रखना। मुश्किलों के हालात पैदा होंगे ज़रूर, तेरी हिम्मत को वो तोड़ेंगे ज़रूर। सोच का तब फ़र्क अपनी रखना, सोच का तब फ़र्क अपनी रखना, पत्थरों के पहाड़ पर तू पाँव ज़रूर रखना। यानी जब मुश्किल, जब आप स्ट्रगल करेंगे तो बहुत सारी मुश्किलें आएँगी आपके रास्ते में, तो आपको पीछे नहीं हटना है। बहुत सारे लोग हैं जो आगे तो बढ़ते हैं, शुरुआत तो कर देते हैं अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए, लेकिन उसके बाद वो बीच में रुक जाते हैं, बीच में अटक जाते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना है, हमें आगे बढ़ना है, ठीक है। आपने एक बार सफ़र तय कर दिया अपने लक्ष्य तक पहुँचने का, तो आपको बीच में रुकना बिल्कुल भी नहीं है, आपको आगे बढ़ना है।
इसलिए मैंने लिखा है, सोच का तब फ़र्क अपनी रखना, ठीक है? मुश्किलों के हालात पैदा होंगे ज़रूर, तेरी हिम्मत को वो तोड़ेंगे ज़रूर, सोच का तब फ़र्क अपनी रखना मतलब अपनी सोच का फ़र्क रखना, ठीक है? बार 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 मुश्किलें आ रही हैं आपके रास्ते में तो आप पॉजिटिव सोचना, मैंने लिखा है यहाँ पर सोच की तब फ़र्क अपना रखना, तब आपको पॉजिटिव सोचना है अच्छा सोचना है। जो लोग पॉजिटिव सोचते हैं ना, वो हर मुश्किल को पार कर जाते हैं और हमेशा हिम्मत से आगे बढ़ते हैं। अब आगे मैंने लिखा है, चलते चलते तू थक ना जाना, चलते चलते तू थक ना जाना, हो अकेला पर रुक ना जाना, हो अकेला पर रुक ना जाना, रखना हौसला सफ़र में चलने का, बीच सफ़र में यूँ रुक ना जाना, बीच सफ़र में यूँ रुक ना जाना। चलते चलते तू थक ना जाना, चलते चलते तू थक ना जाना, हो अकेला पर रुक ना जाना, रखना हौसला सफ़र में चलने का, रखना हौसला सफ़र में चलने का, बीच सफ़र में यूँ रुक ना जाना। देखिए, जब हम बहुत सारे मुश्किल हालात पैदा होते हैं, जब हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, उस सफ़र में, उस कोशिश में हमको रुकना नहीं है। मैंने लिखा है, रखना हौसला सफ़र में चलने का, बीच सफ़र में यूँ रुकना जाना। जब लक्ष्य में आगे बढ़ने का हमने सोच ही लिया है तो हम बीच में रुके क्यों? कितनी भी मुश्किल आ जाए, कितनी भी प्रॉब्लम आ जाए, हमको बीच सफ़र में रुकना नहीं है, हमको आगे बढ़ते रहना है। ना किसी के तानों से रुकना है, खुद को डीमोटिवेट नहीं होने देना है, हमेशा खुद को मोटिवेट रखना है। कहीं ना कहीं से आपको मोटिवेशन की बहुत सारी पोएम्स, बहुत सारी लाइनें और बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी। तो हमको मोटिवेट करते रहना। कभी कभी ऐसा होता है कि हम आगे बढ़ते बढ़ते डीमोटिवेट हो जाते हैं, अंदर से टूट जाते हैं। उस वक्त टूटना नहीं है, उस वक्त आपको कुछ ना कुछ ऐसे सॉल्यूशन देखना है जिससे आप खुद को मोटिवेट कर सके। आप मोटिवेशनल बुक्स पढ़ सकते हैं, आप poem पढ़ सकते हैं, आप स्टोरी सुन सकते हैं। अपने माइंड को उस वक्त डाइवर्ट करना है, लेकिन रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, बिल्कुल भी गिरना नहीं है, आगे बढ़ते रहना है। अब सबसे लास्ट और आखिरी लाइनें हैं, मैं आप सबका ज़्यादा समय नहीं लूँगी, मैं बिल्कुल छोटी छोटी लाइनें लेकर आई हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सकें। पाके मुकाम तब अपना नई रोशनी पाओगे तुम, पाके मुकाम तब अपना नई रोशनी पाओगे तुम, सबके जीवन की प्रेरणा बन पा बन जाओगे तुम।
सबके पाके मुकाम तब अपना नई रोशनी पाओगे तुम, पाके मुकाम अपना नई रोशनी पाओगे तुम, सबके जीवन की प्रेरणा बन जाओगे तुम। कैसे हासिल किया मुकाम ये बताओगे जब तुम, कैसे हासिल किया मुकाम ये बताओगे जब तुम, तुम्हारे हौसलों को सलामी दे रहे सब, तुम्हारे हौसलों को सलामी दे रहे सब, तब ये जान पाओगे तुम, तब ये जान पाओगे तुम। अनुभव व सफलता जब हासिल कर पाओगे तुम। मैं फिर से सुनाना चाहूँगी। पाके मुकाम, पाके मुकाम तब अपना नई रोशनी पाओगे तुम, पाके मुकाम तब अपना नई रोशनी पाओगे तुम, सबके जीवन की प्रेरणा बन जाओगे तुम, सबके जीवन की प्रेरणा बन जाओगे तुम। कैसे हासिल किया मुकाम ये बताओगे जब तुम, कैसे हासिल किया मुकाम ये बताओगे जब तुम, तुम्हारे हौसलों को सलामी दे रहे सब, तब ये जान पाओगे तुम, तब ये जान पाओगे तुम। अनुभव व सफलता जब हासिल कर पाओगे तुम, अनुभव व सफलता जब हासिल कर पाओगे तुम। देखिए, जैसे ही आप अपने लक्ष्य तक पहुँच जाते हैं, सबकी राय बदल जाती है। ठीक है, आप खुद सक्सेस होकर दूसरों के लिए एक प्रेरणा बन जाओगे। जब आप आ, सफल हो, सफलता को प्राप्त कर लोगे, सफल हो जाओगे, तो दूसरों दूस, तो दूसरों के लिए आप एक प्रेरणा स्रोत बन पाओगे, एक मोटिवेशन बन पाओगे। आपको देखकर लोगों को लगेगा कि हाँ, कि इनसे सीखना चाहिए, इनसे सीख कर हमें भी कुछ ऐसा बनना चाहिए। तो बस थैंक यू, यहीं तक मैंने अपनी poem लिखी थी और आप सबको कैसी लगी आप सब कमेंट में ज़रूर बताइए। Okay, thank you.